जब आप कोई भी चावल या दाल या कोई भी ऐसे बीन्स को भी धोते हो पानी से, तभी आप ये पानी को फेंकिए मत। ये पानी को आप कोई भी एक भगोने में ऐसे जमा कर दीजिए और फिर उससे वो पानी को आप प्लांट्स में डालने के लिए यूज़ कीजिए। ये प्लांट्स के लिए एक नेचुरल फर्टिलाइज़र है और ये प्लांट्स को बहुत ही हेल्दी बनाता है और प्लांट्स में जो भी न्यूट्रिएंट्स चाहिए वो ये ऐसे पानी से मिलता है। तो ये पानी का भी बचाव करता है और प्लस हमारे प्लांट्स को भी बेनिफिट्स रहता है। तो जब हम मिक्सी में ये कोई भी जूस निकालते हैं वेजेस का या कोई भी, अभी जैसे मैंने अभी ये बीट रूट और कैरेट का जूस निकाला है तो इसका जो पल्प है, ये पल्प को फेंकना मत, क्योंकि ये पल्प में मैक्सिमम फाइबर्स रहते हैं। तो ये पल्प का हम यूज़ कर सकते हो। आप ये पल्प से कोई भी आटा गूंद के पराठा बना सकते हो, पापड़ी बना सकते हो, कोई भी नाश्ता बना सकते हो। ये मैंने पापड़ी बनाई है, ये पल्प डाल के तो एक अच्छा नाश्ता, हेल्दी नाश्ता हो जाता है। आप ऐसे कुछ भी बना सकते हो कोई भी पराठे बना सकते हो, आपकी क्रिएटिविटी कर सकते हो। तो एक हेल्दी फ़ूड इंटेक होता है। अभी आपकी फैमिली के लिए ऐसे जूस बना के पिलाइए, ये बहुत ही बेनिफिशियल है और इसके फ़ायदे तो आपको मालूम ही होंगे। और आपको चाहिए तो मैं इसके डिटेल वीडियो बनाऊंगी और इसके सब बेनिफिट्स बताऊंगी, तो आप मुझे कमेंट करके बताना अगर आपको चाहिए तो। एंड ये 10 मिनट लगता है इसे बनाने में, तो आप ज़रूर बनाइए आपके फैमिली मेम्बर्स के लिए और आप भी पिए, क्योंकि हेल्दी रहना ये हमारा फर्स्ट स्टेप है towards the healthy and positive life. Summer special tip, summers में आप एक जग भर के पानी का उसके अंदर एक चम्मच सब्जा सीड्स और एक दो स्लाइस आप नींबू की डाल के रख दीजिए टेबल के ऊपर, और जब भी प्यास लगे तभी यही पानी पीजिए। ये बेसिल सीड्स, सब्जा सीड्स का जो पानी है वो समर्स में बहुत ही अच्छा है, स्पेशली इसमें बहुत ही सारे अच्छे गुण हैं, ठंडक देता है बॉडी को और ये बहुत ही बेनिफिशियल है। लेमन्स के छिलके जब हम यूज़ कर देते हैं लेमन, उसके बाद ये छिलके को फेंक देते हैं, इसे फेंकिए मत, इसे आप एक डब्बे में रख दीजिए और उसके पे थोड़ा सॉल्ट डाल के, सॉल्ट ऐसे डाल के बंद करके रख दीजिए और फिर इसे आप आपके बेसिन वाले एरिया में रख दीजिए। और इससे आप अपने देखो फिर थोड़े टाइम एक दो दिन के बाद इसका कलर ऐसे चेंज हो जाता है। फिर ये नींबू से आप आपके तांबे और पीतल के बर्तन साफ़ कर सकते हो, एकदम चमक जाएंगे। और आप आपके जो बेसिन रहती है वो बेसिन को भी आप क्लीन कर सकते हो, बेसिन के टैप को सब एकदम चमक जाएंगे। तो इसका भी एक अच्छा रीयूज़ होता है।